हेलो दोस्तो आज हम बताने वाले हैं पालक खाने के फायते तो दोस्तो आईए सबसे पहले बात करते हैं शेहत के लिए पालक कैसे फायदे मन साबित हो सकता है नमबर वन वजन बढ़ाने के लिए तो दोस्तो अगर आप भी बढ़े हुए वजन से परेसान है तो पालक का सेवन वजन घटाने में मदद करता है तो दोस्तो ऐसा इसलिए संभव हो सकता है क्योंकि पालक में वजन घटाने संबन्दित गुण पाये जाते हैं दोस्तो असल में वजन घटाने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप केलोरी की कम मात्रा में सेवन करें तो दोस्तों पालक एक कम केलोरी वाला घातक पदार्थ है जैसे अहार में सामिल कर आप अपने बढ़ते वजन को नियंतरित करने कम कर सकते हैं अन्य विज्ञानिक अध्यन के अनुसार बताया गया कि पालक का सेवन सुच वजन बनाए रखने के लिए भी किया जा सकता है नमबर टू कैंसर में तो दोस्तों कैंसर में भी पालक का उप्योग फाइदे मन साबित हो सकता है असल में पालक पीटा के रोटीन और विटामिन सी से सम्रद्ध होता है और ये दोनों को सड़ तत्त विकासित हो रहे हैं कैंसर को सिकाओं से सुरच्छा प्रदान कर सकते हैं इसके अंतरिक्ट ये एक एंटी ऑक्सिटर्ड की तरह है तो दोस्तों आखों की समस्या से बचने के लिए भी आपको पालक के फाइदे ला पहुंचा सकते हैं आखों की द्रश्टी को सुच रखने के लिए गहरे हरे रंके पत्तेदार साग का सेवन करने की सलाह दी जाती है जिसमें से एक पालक भी है पालक में बिटामिन A, बिटामिन C पाया जाता है जो मुखी रूप से आखों में होने वाली मॉलुकुला डाइजेसन नेतर रोग से खत्रे को कम कर सकता है 4. हड्डियों से सुच रखने के लिए केल्सियम सबसे जरूरी पोशड़त्त्त है जो हड्डियों के निर्मार से लेकर उनके विकास में केल्सियम और बिटामिन C पाये जाते हैं लिए हड़ीयों को सुच बरकरार रखने के लिए आप पालक को दिनांक आहार में सामिल कर सकते हैं नमबर फाइब मस्टिक्स सुच और तंत्रिका तंत्र के लिए जैसा कि आपको उपर भी बताया गया है पालक में केलसियम की मत्रा पाई जाती है और केलसियम नरोड सिस्टम के कारी को मसामाने रूप से चलाने में मदद कर सकता है मस्तिक से सुच के लिए भी पालक के फाइदे देखे जा सकते हैं पालक मस्थिक्स स्थिक के लिए उपयोगी विटामिन के, लियोटीन फालेट और विटामिन के रोटीन जैसे पौसरतत्तूओं से भरपूर होता है पालक का सेवन यादा सक्ति को मजबूत करने का काम कर सकता है नमबर सेक्स हाड़ अटेक की खतरे में हाड अटेक के खतरे से बचे रहने के लिए भी आप पालक का सेवन कर सकते हैं पालक नाइटरेट पोशर्टत उसे भरपूर सबजियों में गिना जा सकता है जो इस्टेक और हाड अटेक की वज़े से होने वाली मौन के जोखिम को कम कर सकता है बलड परेसर को कम करने के लिए दोस्तों पालक खाने के फाइदे बलड परेसर से होने वाली जोखिम को कम कर सकता है पालक में नाइटरेट युक्त पालक बलड परेसर कम करने में लावदायक निर्माड दिखा सकता है साथ ही साथ या इस्तिती हिर्दे सुच को भी ला पहुंचाने के काम आ सकता है इसके अतरिक पालक में एक इंजाइम पाया जाता है जो उच्छ रक्त चाप को सुधारने में मदद कर सकता है समबर एड, एनिमिया के खत्रे को कम करने में तो दोस्तो एन्मिया सरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की कमी का सबसे ज़्यादा गर्ब अवस्ता के दोरान देखने को मिलता है आइरन की कमी के करण या इस्तिती हो सकती है एन्मिया के जोखिम को कम करने के लिए आइरन की भरपूर मातरा की ओसकता होती है जो पालक के जरिये पूरी की जा सकती है नमबर नाएन अंटी इंफ्लामेटरी के रूप में पालक आपको सुच्छ मजबूत बनाने के लिए अंटी इंफ्लामेटरी के रूप में भी कार कर सकता है तो दोस्तों anti-inflammatory को ठीक करने का गुण रखती है इसलिए पालक को anti-inflammatory आहार के रोप में उप्योग करने की सलाह दी जाती है 10. रोग प्रतिरोधक छमता बढ़ाने के लिए रोग मुक्त रहने के लिए impunity का मजबूत रहना जरूरी है पालक में बिटामिन E की मातरा भरपूर रूप में पाई जाती है और बिटामिन E रोग प्रतिरोधक छमता बढ़ाने का काम कर सकता है